Welcome to Exampur. हम है Exampur कलम से क्रांति। मैं विकास स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार Exampur में। तो आज हम लोग Geometry पढ़ने वाले हैं। तो आज हम लोग Geometry में सर्कल से रिलेटेड चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। तो आप फटाफट से रेडी हो जाइए, क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Geometry, और Geometry का भी बेसिक ही चल रहा है आपका। एक बार बेसिक में रिवीजन करा करके और उस पर कुछ क्वेश्चंस करा के, उसके बाद अब हम लोग कल से जो करेंगे क्वेश्चंस वो होंगे हमारे एडवांस क्वेश्चन, जो सारे के मिक्सअप होंगे, ठीक है। तो आज हमारा जो होगा एक तरह का बेसिक ही होगा, जिसमें हम सर्कल के एक बार रिवीजन करेंगे, उसके बेसिक क्वेश्चन को करेंगे, और उसके बाद कल से जो हमारा क्वेश्चन होगा वो क्वेश्चन आपका अच्छे लेवल का क्वेश्चन होगा। तो आज इस क्लास को देखते हैं। आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ अच्छे क्वेश्चंस भी मिलेंगे और आपकी बेसिक कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग क्लास की शुरुआत करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बता दूं सर्कल के बारे में, दो चार प्रॉपर्टी के बारे में आपको एक बार रिवीजन करा दूं कि आपको एक बार रिमाइंड हो जाएगा। उसके बाद हम लोग क्वेश्चन पे आएंगे। सपोज कोई सर्कल है, प्रॉपर्टी नंबर वन आप मान लीजिए कि अगर कोई सर्कल है तो सर्कल के सेंटर से, मान लो कि ये सेंटर हो गया, ये कोई कॉर्ड है, कोई जीवा है, ए बी कोई जीवा है। इस जीवा पे जब हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, मान लो कि ओ एम हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, तो ओ एम अगर परपेंडिकुलर है जीवा ए बी पे, तो ये परपेंडिकुलर का काम होता है इस जीवा को दो बराबर भागों में बांटना है, यानी ए एम बराबर होगा एम बी के। ए एम किसके बराबर होगा? एम बी के। ए एम बराबर एम बी के। ये प्रॉपर्टी हुआ। अब इसी का रिवर्स आप कर सकते हो, इसी का उल्टा आप कह सकते हो कि अगर कहीं सेंटर है और ये कोई जीवा ए बी है, तो इस जीवा के ए बी पे कोई एम मिड पॉइंट है। एम क्या है? मिड पॉइंट। एम जो है mid point point of A B, तो मिड पॉइंट को जब हम सेंटर से मिलाते हैं तो ये इस पे क्या होता है? परपेंडिकुलर होता है। मिड पॉइंट को जब हम सेंटर से मिलाते हैं तो जो लाइन आता है ओ एम, वो किस पे परपेंडिकुलर होता है? ए बी पे परपेंडिकुलर होता है। कब? जब एम मिड पॉइंट हो। एम मिड पॉइंट होने का मतलब ए एम बराबर है एम बी के। ए एम बराबर किसके है? एम बी के है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई, जो बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसको हम लोग कई दफ़ा यूज करते हैं, ठीक है। इसके बाद इसका सेकंड प्रॉपर्टी मैं आपको बताता हूँ, बस इसको देखते चलिए, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन करेंगे जिसमें इसकी यूज होगी। उसके बाद अगर हम लोग बात करें सेकंड प्रॉपर्टी की बात करें, सेकंड नंबर प्रॉपर्टी की बात करें, तो सर्कल में मान लो कि सेंटर है, तो सेंटर पे बना कोण, सेंटर पे कोई कोण, ये मान लो कि ए बी कोई जीवा है, ए बी कोई क्या है? जीवा है। ये ए बी जीवा सेंटर पे अगर टू थीटा बनाती है तो यही जीव, यही ए बी जीवा इधर सर्कल के परिधि पे कहीं भी कोण बनाएगी तो इसका आधा बनाएगी, कहीं भी बनाएगी तो क्या बनाएगी? इसका आधा बनाएगी। इसका क्या बनाएगी? आधा बनाएगी। ये प्रॉपर्टी आपको मालूम होगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि सेंटर पे बना कोण परिधि पे बने कोण का दोगुना होता है, ठीक है। उसके बाद इसी प्रॉपर्टी को थोड़ा सा एक बार और देख लेते हैं। सपोज मान लो कि आपका थीटा हो गया और आपका ये कोई जीवा हो गया ए बी, ए बी जीवा हो गया, और ये ए बी जीवा जो है अगर इधर से बनाता है टू थीटा, तो अब ये इधर कितना बनेगा, इसका आधा बनेगा यानी थीटा बनेगा। कितना बनेगा, थीटा बनेगा। अगर इधर बनाता है टू अल्फा, टू अल्फा बनाता है कोण, तो इधर जो भी कोण बनेगा वो कितना बनेगा, तो वो बनेगा इसका आधा बनेगा यानी अल्फा बनेगा। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, ठीक है। अब इसके बाद इसका नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं, उसको समझते हैं। इसके बाद हम लोग आते हैं, इसके बाद हम लोग देखेंगे कि कोई सर्कल है, ठीक है, सर्कल में अगर कोई चतुर्भुज बनता है, कोई क्वाड्रिलेटरल बनता है, ऐसा क्वाड्रिलेटरल सपोज मान लो कि ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके चारों शीर्ष परिधि पे हो, सर्कल के सरकमफ्रेंस पे हो, तो ये क्या कहलाता है, चक्रीय चतुर्भुज कहलाता है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहलाता है। तो ए बी सी डी क्या कहलाएगा, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहलाएगा, ठीक है। तो ये आपका साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो गया। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में ए बी सी डी क्या हो गया, चक्रीय चतुर्भुज हो गया, चक्रीय चतुर्भुज हो गया। चक्रीय चतुर्भुज में क्या होता है कि आमने सामने के कोणों का योग 180 होता है। तो angle A plus angle C बराबर क्या होगा, 180 डिग्री। एंगल बी अब प्लस एंगल डी कितना होगा, एंगल बी अब प्लस एंगल डी बराबर क्या हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। ये समझ में आ गया। ये चक्रीय चतुर्भुज का इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। और अगर हम किसी भी साइड को आगे बढ़ा दें, सपोज इस साइड को आगे बढ़ा दें, सपोज ये ई हो गया, तो यहाँ पे एक एंगल बना, इस एंगल का नाम क्या है, तो एंगल, एंगल का नाम क्या है, D C E, angle D C E. ये एंगल जो है एक्सटीरियर एंगल कहलाता है, और ये एंगल किसके बराबर होता है, तो अपोजिट इंटीरियर एंगल के बराबर होता है। तो एंगल ए के क्या होगा, एंगल ए के बराबर होगा। उसी तरह से अगर हम किसी भी साइड को आगे बढ़ा दें, इस साइड को आगे बढ़ा दें, तो ये एंगल एक्सटीरियर हो जाएगा, किसके बराबर होगा, तो इस एंगल के बराबर होगा, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर इसको आप आगे बढ़ा देते हैं तो ये एंगल किसके बराबर होगा, इसके अपोजिट ये एंगल है, इसके बराबर होगा। तो ये चक्रीय चतुर्भुज की प्रॉपर्टी थी, ये आपने समझ लिया, एक बार देख लिया। फिर उसके बाद इसके इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज और हैं, उसको भी देख लीजिए। अगर कोई सर्कल है, सर्कल के अंदर जो दो जीवा, दो कॉर्ड एक दूसरे को, सपोज मान लो कि ए बी हो गया और ये सी डी हो गया, एम पे कट करते हैं, तो ए एम इंटू एम बी बराबर होता है सी एम और इंटू एम डी के बराबर होता है, ठीक है। तो ये रिलेशन आपको इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा। अगर किसी सर्कल में दो जीवा, दो कॉर्ड एक दूसरे को बाहर कट करते हैं, एक दूसरे को कहाँ कट करते हैं, बाहर कट करते हैं। सपोज मान लो कि ए बी जीवा हो गया और ये सी डी जीवा हो गया, ये पी बिंदु पे कट करते हैं। कहाँ कट करते हैं, तो ये दोनों जीवा एक दूसरे को बाहर पी बिंदु पे कट करते हैं, तो पी ए पी बी, ये P B into P A बराबर होता है पी डी और इंटू क्या, तो पी सी के, इंटू किसके, पी सी के। तो ये आपका इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी था। उसी तरह से एक और प्रॉपर्टी आता है, उसको भी देख लीजिए। टेंजेंट जो होता है, स्पर्श रेखा जो होती है, उसे देख लीजिए पहले। सपोज मान लीजिए कोई सर्कल है, तो पहले स्पर्श रेखा क्या होती है, तो इसके किसी भी बिंदु पे, सर्कल के किसी भी एक बिंदु पे अगर कोई लाइन हम ड्रॉ करते हैं तो वो क्या कहलाती है, स्पर्श रेखा कहलाती है। तो अगर हम बात करें ए बी, तो ए बी एक स्पर्श रेखा कहलाएगी जो सर्कल को पी बिंदु पे टच करती है। अभी सर्कल को केंद्र से मिलाते हैं तो ये इस पे क्या होता है, लंब होता है। तो स्पर्श रेखा सेंटर से मिलाए गए लाइन पे क्या होती है, तो लंब होती है। इसके बारे में आपको आइडिया लग गया स्पर्श रेखा के बारे में, ठीक है। तो अगर कोई सर्कल है, सर्कल है और सर्कल पे कोई स्पर्श रेखा है, ठीक है, और कोई एक जीवा है, कोई जीवा है, दोनों एक दूसरे को पी बिंदु पे कट कर रहे हैं। पी ए स्पर्श रेखा है, पी ए क्या है, स्पर्श रेखा है। उसके बाद ये यहाँ पे क्या है, सी और डी, यहाँ पे बी कर दीजिए, बी और सी कर दीजिए, क्या कर दीजिए, बी और सी। बी और सी जो है आपके दो, बी और सी ये क्या है, एक जीवा है। तो बी सी जीवा इस टेंजेंट को पी बिंदु पे कट करती है स्पर्श रेखा को, तो रिलेशन आता है इसमें कि P A square, P A square बराबर पी सी और इंटू क्या होता है, पी बी के होता है, इंटू क्या होता है, पी बी के होता है। तो ये रिलेशन आप इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लीजिएगा। तो आपको मैंने कई सारी प्रॉपर्टी बता दी, जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी थी, जो ज़्यादा यूज होता है उसको मैंने आपको बता दिया। और कुछ बाकी है, और कुछ बाकी, एक और प्रॉपर्टी बाकी है, उसको देख लीजिए, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस में यूज होते रहेंगे, उसीलिए मैंने आपको एक बार रिमाइंड करा दिया कि ताकि इन चीज़ों का नॉलेज आपको होना चाहिए। एक बार देख लेंगे, घर पे जाके अच्छे से चीज़ों को समझ लेंगे, नहीं तो Geometry आपका कंप्लीट ही नहीं हो पाएगा। कम से कम 20 लेक्चर चला जाएगा इसका, केवल अगर इसी को पढ़ाया जाएगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। और आपका एग्जाम क्या है, पास में है। तो एक बार मैं आपको रफली आइडिया दे दिया और उसके बाद इस पर कुछ बेसिक क्वेश्चंस भी हमने कर लिए। अब इसके बाद इस पर एडवांस क्वेश्चन शुरू होगा कल से। अब यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन करेंगे, एक और प्रॉपर्टी उसको देख लीजिए। सपोज कोई सर्कल है और सर्कल के किसी बिंदु पे कोई एक टेंजेंट ड्रॉ किया हमने, सपोज मान लो कि टी हो गया, एक टेंजेंट ड्रॉ किया ए बी, जो सर्कल को टी बिंदु पे कट करता है। अब यहाँ से कोई भी एक हम जीवा ड्रॉ करें, टी पी जीवा हम ड्रॉ करें, तो ये टी पी जीवा जो है, कॉर्ड जो है, ये टेंजेंट के साथ, स्पर्श रेखा के साथ जो कोण बनाती है, यही कोण अब ये इधर कहीं भी वृत्त के परिधि पे बनाएगी, कहीं भी यहाँ बनाए तो भी कितना कोण बनाएगी, तो थीटा ही बनाएगी। इधर कहीं भी इस साइड में कहीं भी वृत्त के सरकमफ्रेंस पे, परिधि पे बनाएगी तो कितना बनाएगी, थीटा बनाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ऑल्टरनेट प्रॉपर्टी है, ठीक है। इसी तरह से आप कह सकते हैं इसी को कि सपोज मान लीजिए कि यहाँ पे एम बिंदु पे टच करती है और ये ए बी आपका क्या हो गया, ए बी आपका स्पर्श रेखा हो गया और ये आपका सेंटर हो गया। तो यहाँ पे कोई जीवा है एम एन दे दीजिए, एम एन जीवा इधर से जितना भी कोण बनाएगी, सपोज यहाँ से थीटा बनाती है, तो अब यही एम एन जीवा इसके अपोजिट, इस साइड कोण बनाती है इसके अपोजिट, इधर कहीं भी कोण बनाएगी सर्कल पे, सर्कल के परिधि पे, तो कितना बनाएगी, थीटा बनाएगी। तो ये प्रॉपर्टी आपको समझ में आ गया। इतनी चीज़ें मैंने आपको बता दी। अब इसके बाद आते हैं पहले सवाल पे, सवाल के साथ अब इसको प्रैक्टिस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन लगा देना। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, इस क्वेश्चन को कीजिए और बताइए क्या आंसर होगा। पहला सवाल आपके स्क्रीन पे है, इसे देखिए। दिया हुआ एक डायग्राम दिया हुआ, इस डायग्राम को बनाते हैं पहले फर्स्ट क्वेश्चन के। ये एक आपका सर्कल दिया हुआ है। अब इस सर्कल में यहाँ पे क्या है, कहीं पे सेंटर है, इधर कोई एक जीवा ए बी है, ए बी जीवा होगी, इसकी लंबाई कितनी दी हुई है, तो 12 सेंटीमीटर दिया हुआ है। उसके बाद इधर एक कोई जीवा है सी डी, सी डी जीवा है, इधर ड्रॉ कर दिया। अब इसके बाद ये यहाँ से हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया ई बिंदु पे, ये परपेंडिकुलर है, ठीक है। उसके बाद और ये आपका क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा जो दिया हुआ है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। तो हमको बताना है कि ओ अगर सेंटर हो, in the figure O is the centre of the circle, A B O equal to 45 degree, A B, अच्छा ये क्वेश्चन गलत दिया हुआ है, find the value of A C B, A C B. ये क्वेश्चन का डायग्राम जो है ना गलत प्रिंट हो गया यहाँ पे, इस क्वेश्चन का डायग्राम क्या हो गया, गलत प्रिंट हो गया। ये क्वेश्चन कुछ और है और डायग्राम कुछ और है। इस क्वेश्चन का डायग्राम गलत प्रिंट हो गया, इस क्वेश्चन को हटा दीजिएगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, देखते हैं कि उसका डायग्राम कैसा है। सेकंड नंबर क्वेश्चन को लगाना, ये क्वेश्चन और डायग्राम में कोई तालमेल नहीं है, तो इस क्वेश्चन को आप हटा दीजिए। इस क्वेश्चन और डायग्राम में कोई तालमेल नहीं है, ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या पूछा जा सकता है, चलिएगा डायग्राम आपने बना दिया हुआ है फर्स्ट क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन में आपको मैं अब क्वेश्चन बताता हूँ कि क्वेश्चन है क्या। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा करेक्ट कीजिएगा। A B equal to, A B G Y equal to बराबर है सी डी के, ठीक है। और आपसे पूछा गया है कि आ, और ओ ई लंब है किस पे, सी डी पे, ओ ई लंब है सी डी पे, तो हमको बताना है कि ओ ई की वैल्यू क्या होगी, ओ ई की वैल्यू क्या होगी, ये चीज़ आपको बताना है। तो कैसे बताएंगे, तो आपको पता है कि ए बी बराबर है सी डी के, तो ये 12 है तो ए बी क्या हो जाएगा 12, और ये परपेंडिकुलर है तो इसका आधा हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा 6 हो जाएगा।
तब हमको ये निकालना है राइट एंगल ट्रायंगल में, तो हमको ओ ई निकालना हो तो ओ ई बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर इसका स्क्वायर, आठ का स्क्वायर क्या हो जाएगा चौंसठ, और माइनस क्या हो जाएगा छः का स्क्वायर तो थर्टी सिक्स हो जाएगा। तो रूट अंडर कितना हो जाएगा, चौदह में से छः गया आठ हो गया, और ये हो गया पाँच, पाँच में से तीन गया दो हो गया, सात चौका अट्ठाईस होता है तो सात चौका अट्ठाईस यानी दो रूट सेवन आपका आंसर हो जाएगा। तो ओ ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू रूट सेवन हो जाएगी। तो अब जाके क्वेश्चन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। अब आते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड नंबर क्वेश्चन पे देखते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि डायग्राम जो है कई सारे क्वेश्चंस का डायग्राम गलत हो सकता है, यहाँ पे कई सारे क्वेश्चंस का डायग्राम आपका गलत हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे मिसमैच हो गया डायग्राम। चलिए देखते हैं, चेक करते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन का आप डायग्राम बन-, क्वेश्चन बनाइए, इसको चेक करते हैं। अच्छा, सेकंड नंबर क्वेश्चन का डायग्राम जो है यहाँ पे, अब first, first question second diagram सही है, फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड डायग्राम सही है, ठीक है। ये सेकंड क्वेश्चन भी यहाँ पे क्या दिया हुआ है, गलत डायग्राम दिया हुआ है। डायग्राम जो है और क्वेश्चन का इसमें आके ऐड हो गया है। फर्स्ट क्वेश्चन तो हमने सही कर दिया, फर्स्ट क्वेश्चन आपका सही हो गया। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं कि सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है। सेकंड क्वेश्चन में दिया हुआ है कि in the figure A O C equal to 130 degree, O is the centre, the value of C B E, और यहाँ पे डायग्राम में सी बी ई। ये क्वेश्चन दो नंबर क्वेश्चन गलत है, दो नंबर क्वेश्चन हटा दीजिए, थर्ड नंबर क्वेश्चन लगाइए। दो नंबर क्वेश्चन का डायग्राम और क्वेश्चन बिल्कुल अलग अलग है, गलत से यहाँ पे डायग्राम जो है किसी और क्वेश्चन के यहाँ पे आके प्रिंट हो गया है, तो इसको आप छोड़ दीजिए। थर्ड नंबर क्वेश्चन को देखते हैं कि वो सही है कि गलत। फर्स्ट आपका सही हो गया था, सेकंड नंबर क्वेश्चन को छोड़ दीजिए, कल मैं आपको उसका डायग्राम ये क्वेश्चन करेक्ट करके आपको बता दूंगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है कि in the given figure triangle A B C is a equilateral triangle, ठीक है। तो पहले फिगर बना लीजिए, फिगर बना लिया हमने। अब यहाँ पे जो दिया हुआ है क्वेश्चन में कि यहाँ पे A B C equilateral triangle दिया हुआ है, A B C equilateral triangle दिया हुआ है, और यहाँ से एक लाइन गया है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे एक लाइन आया हुआ है, उसके बाद यहाँ पे गया हुआ है, उसके बाद यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है, और ये ई दिया हुआ है। और हमसे पूछ रहा है कि बी ई सी की वैल्यू क्या होगी, एंगल बी ई सी की, एंगल बी ई सी की वैल्यू क्या होगी इस क्वेश्चन में, ये आपको बताना है। जब ए बी सी क्या हो, इक्विलेटरल ट्रायंगल हो, ए बी सी क्या हो, इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है। इसको बनाइए और बताइए क्या आंसर होगा।
इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन आपका सही है, इसको बनाइए। आपको कौन सा एंगल निकालना है, B E C, B E C, ये एंगल निकालना है, ठीक है। इस एंगल को आप कैसे निकालेंगे ये बताइए। तो देखिए आपको पता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो ये भी 60 होगा, ये भी क्या होगा 60 होगा, और ये भी क्या होगा 60 होगा। अब देखिए यहाँ पे एक आपको चतुर्भुज दिखाई दे रहा है, ए बी ई डी चक्रीय चतुर्भुज। इसके चारों पॉइंट किस पे हैं, तो इसके चारों पॉइंट जो है आपके वृत्त के परिधि पे हैं, तो चक्रीय चतुर्भुज हो गया। तो इसके आमने सामने कोनों का योग क्या होता है, 180 होता है। तो इतना अब प्लस इतना क्या होगा, 180 होगा। तो हम लिख सकते हैं कि एंगल ए अब प्लस एंगल ई बराबर क्या हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। तो एंगल ई निकालना हो तो 180 और माइनस 60 बराबर क्या हो जाएगा, 120 डिग्री हो जाएगा। तो इसका, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 20 डिग्री हो जाएगी। तो ये आपका एंगल आ गया यहाँ पे, ये एंगल क्या हो गया, 120 डिग्री हो गया। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, 120 डिग्री हो जाएगा। इसके बाद फोर्थ नंबर क्वेश्चन लगा देना। इसके बाद आते हैं चौथे नंबर सवाल पे, फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, उसे देखते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, उसको देखते हैं कि फोर्थ नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चार नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया, इसे बना <clears throat> और बताइए क्या आंसर होगा। इसका डायग्राम बनाते हैं और देखते हैं क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। एक सर्कल दिया हुआ है तो एक सर्कल बना दिया। उसके बाद जो है इसका ए बी एक डायमीटर है, ए बी क्या है, डायमीटर है, तो ए बी हमने यहाँ पे डायमीटर बना दिया। ओ इसका क्या हो जाएगा, सेंटर हो जाएगा। और यहाँ से जो हम लोग एक लाइन ड्रॉ किए तो ये आ गया सेंटर पे 60 डिग्री है। उसके बाद इस लाइन को मिलाया गया है और इस लाइन को मिलाया गया है। तो हमसे कौन सा एंगल पूछा गया है, तो एंगल ए सी ओ की वैल्यू क्या होगी ये आपसे फाइंड करना है। यानी ए, ये सी दिया हुआ है, ए सी ओ, ये एंगल क्या होगा इसे फाइंड करना है। तो इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको एक प्रॉपर्टी बता दूं जो बताया नहीं अभी। सपोज कोई सर्कल है, तो सर्कल का ये कोई भी अगर परिधि दिया हो, सॉरी कोई भी अगर आपका डायमीटर दिया हो, व्यास दिया हो, ए बी अगर व्यास है, ए बी व्यास है, तो ये व्यास सर्कल पे कहीं भी कोण बनाता है तो 90 डिग्री का कोण बनाता है। सर्कल पे कहीं भी कोण बनाएगा तो कितने का बनाएगा, 90 डिग्री का कोण बनाएगा। तो इस प्रॉपर्टी को नोट कर लीजिएगा। उसी तरह से ये क्या है, डायमीटर है, व्यास है, तो इस सर्कल पे कितने का कोण बनाएगा, 90 डिग्री का कोण बनाएगा। तो हमको ये टोटल कोण पता चल गया 90 डिग्री। अगर ये कोण पता चल जाए तो टोटल में से ये माइनस कर देंगे तो ये कोण निकल जाएगा, ये कोण निकल जाएगा। तो ये कोण हम लोग पता कर सकते हैं कैसे, तो हमें पता है कि ये सेंटर है, तो सेंटर का ये क्या हो जाएगा, रेडियस, और ये भी क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा।
तो इसके सामने का और इसके सामने का कोण क्या होगा, बराबर हो जाएगा। तो अब अगर ये 60 है तो ये दोनों कोण क्या होगा, 120 होगा, और दोनों बराबर होगा तो इसको भी 60 होना पड़ेगा और इसको भी कितना होना पड़ेगा, 60 होना पड़ेगा, तभी जाके क्या होगा, बराबर होगा। तो ये भी 60 और ये भी 60, तो ये कोण निकालना है तो 90 में से क्या करेंगे, 60 माइनस कर देंगे, तो 90 माइनस 60 बराबर क्या हो जाएगा, 30 डिग्री। तो आंसर आपका 30 डिग्री हो जाएगा। इसके बाद आते हैं हम लोग फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पे, 5 नंबर सवाल पे आते हैं, उसे करते हैं। 5 नंबर सवाल को लगा दो, 5 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, उसे देखते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। 5 नंबर क्वेश्चन का 5 नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया है, इस क्वेश्चन को कीजिए और बताइए क्या आंसर होगा। 5 नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, तो O is the centre of the circle. O क्या है, सर्कल का सेंटर है, एक सर्कल का सेंटर बना दीजिए ओ। तो हमने बना दिया कि ओ क्या हो गया, सर्कल का सेंटर हो गया। उसके बाद यहाँ से एक लाइन ड्रॉ किया गया और एक लाइन यहाँ से ड्रॉ किया गया, इसका नाम दिया हुआ है ए, इसका नाम सी दिया हुआ है, और एक लाइन यहाँ से आती है, ठीक है, और ये लाइन डी है, ये डी है, और उसके बाद ये 60 डिग्री दिया हुआ है, और उसके बाद ये ओ दिया हुआ है, और यहाँ से मिलाया गया है और यहाँ से मिलाया गया है, ठीक है। उसके बाद दिया हुआ है कि the line segment B O D, ये बी है, बी ओ डी, ये जो लाइन है, यह लाइन जो है is angle bisector of A O C, A O C इस एंगल को बाइसेक्ट करता है, यानी अगर ये 60 है तो ये भी क्या होगा, 60 डिग्री होगा, ठीक है। एंड एंगल बाइसेक्ट और C O D equal to 60 degree, C O D 60 degree दिया हुआ है, ठीक है। तो हमको बताना है कि फाइंड एंगल ए बी सी, तो एंगल ए बी सी क्या होगा, तो हमें पता है कि ये टोटल एंगल कितना होगा, तो ये टोटल एंगल होगा 120 डिग्री, ठीक है। और ये टोटल एंगल किससे बना हुआ है, इस कॉर्ड से बना हुआ है। तो कॉर्ड से अगर सेंटर पे जितना कोण बनता है उसका आधा ऊपर कोण बनता है, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। तो एंगल ए बी सी बराबर क्या हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। एंगल ए बी सी क्या हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। एक सेकेंड रुकिएगा, यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया, एंगल ए सी ओ पूछा गया है, आपसे ए बी सी नहीं पूछा, सॉरी क्वेश्चन कितना है, फिफ्थ नंबर है, ठीक है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, 60 होगा, डी नंबर होगा, सही है। आपसे क्या पूछा गया है, ए बी सी पूछा गया है, ए बी सी आपकी कितनी हो जाएगी, 60 डिग्री हो जाएगी।
अब इसके बाद आपके सामने सिक्स नंबर क्वेश्चन आ रहा है, छः नंबर सवाल लगा देना। छः नंबर सवाल आ रहा है, उस क्वेश्चन को करके बताइए उसका आंसर क्या होगा छः नंबर सवाल का। छः नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है, इसे कीजिए और बताइए क्या आंसर होगा छः नंबर सवाल का। चलिए छः नंबर सवाल देखते हैं कि छः नंबर सवाल क्या दिया हुआ है। छः नंबर सवाल में दिया हुआ एक डायग्राम दिया हुआ है, इस डायग्राम को पहले बना दीजिए कि एक सर्कल है, एक सर्कल बना दिया, उसके बाद एक इसके चतुर्भुज दिया हुआ है, इसके अंदर एक चतुर्भुज भी बना दिया, ठीक है। इस चतुर्भुज का नाम क्या दिया हुआ है, तो नाम दिया हुआ है ए बी सी और डी, चतुर्भुज दिया हुआ है। उसके बाद ए बी सी डी चतुर्भुज दिया हुआ है और यहाँ से ये मिलाया गया है और इसको मिलाया गया है, और ये पॉइंट क्या दिया हुआ है, तो पी दिया हुआ है, और ये एंगल आपका चालीस डिग्री दिया हुआ है, और ये एंगल कितना दिया हुआ है, पचास डिग्री दिया हुआ है। तो हमसे क्या पूछ रहा है, तो हमसे पूछ रहा है कि एंगल बी सी डी क्या होगा, B C D, angle B C D, ये एंगल टोटल एंगल क्या होगा, ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। और क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, पी जो है समद्विभाजक है, यदि विकर्ण एक दूसरे को पी बिंदु पे समद्विभाजक करते हैं, यानी ये जो विकर्ण एक दूसरे को कहाँ पे पी बिंदु पे समद्विभाजक करते हैं, ये भुजा और ये भुजा बराबर है, ये भुजा और ये भुजा बराबर है, ठीक है। उसके बाद देखिए हमें पता है कि अगर ये कोण चालीस डिग्री है, इस कॉर्ड से, इस जीवा से ये कोण चालीस बना है, इसी कॉर्ड से ये कोण बन रहा है सर्कल पर, ये भी क्या हो जाएगा चालीस। उसी तरह से ये, ये पचास कैसे बना है, इस कॉर्ड से बना हुआ है, इसी कॉर्ड से एक और कोण बन रहा है, ये, ये भी क्या हो गया पचास डिग्री हो गया, ठीक है। अब हमें पता है कि हमको किस कोण को निकालना है, ये कोण को निकालना है। तो ये एक चतुर्भुज है, साइक्लिक चतुर्भुज है, चक्रीय चतुर्भुज है। तो चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने का कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है। तो हम लिख सकते हैं कि एंगल ए और प्लस एंगल सी बराबर क्या होगा, एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तो अगर हमको एंगल सी बताना है तो एक सौ अस्सी और माइनस एंगल सी हो जाएगा। तो एक सौ अस्सी और एंगल सी कितना है, तो पचास और चालीस नब्बे हो जाएगा। नब्बे माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, नब्बे डिग्री आपका आंसर आ जाएगा। तो ये एंगल कितना हो गया, इस एंगल का नाम हो गया एंगल, एंगल सी किस, इस एंगल सी का नाम क्या है, एंगल बी सी डी। तो एंगल बी सी डी की वैल्यू क्या आ गई, तो नाइन्टी डिग्री आ गई। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आंसर, नाइन्टी डिग्री आंसर आ जाएगा। एंगल बी सी डी क्या हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपके सामने सेवन नंबर क्वेश्चन आ रहा है, इस क्वेश्चन को कीजिए और बताइए क्या आंसर होगा सेवन नंबर क्वेश्चन का।
इसके बाद आपके सामने जो है सेवन नंबर क्वेश्चन आ गया, इसे कीजिए और बताइए क्या आंसर होगा। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि two equal circle of radius six centimetre intersect each other such that each passes through the centre of the other. यानी दो सर्कल छः सेंटीमीटर का है, अगर इसका सेंटर ये है तो दूसरा भी इसके सेंटर से पास कर रहा है और ये दूसरे के सेंटर से पास कर रहा है, ठीक है। और ये आपका क्या दिया हुआ है, रेडियस छः सेंटीमीटर, तो यहाँ से यहाँ तक क्या हो जाएगा, छः सेंटीमीटर हो जाएगा। ये रेडियस हो गया, ये ओ हो गया, और ये मान लो कि ये ओ वन हो गया और ये क्या हो गया, ओ टू हो गया, दोनों क्या हो गया, सेंटर हो गया। तो इसका भी रेडियस सिक्स सेंटीमीटर और इसका भी रेडियस सिक्स सेंटीमीटर, क्योंकि दोनों का सर्कल क्या है तो सेम है, दोनों का रेडियस सेम है। उसके बाद क्वेश्चन में दिया हुआ है कि the length of the common chord, तो कॉमन कॉर्ड की लेंथ क्या होगी ये आपको बताना है। तो कॉमन कॉर्ड का मतलब ये हो गया आपका कॉमन कॉर्ड। सपोज मान लो कि ए हो गया, ये बी हो गया, ये किस बिंदु पे कट करते हैं, तो मान लो कि एम बिंदु पे कट करते हैं, इस पे क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। जो भी कॉमन कॉर्ड होता है उस पर क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। तो हमको किसकी वैल्यू बतानी है, ए बी की वैल्यू बतानी है। जितना ये होगा उतना ही ये होगा। तो अगर इसकी वैल्यू निकाल लें ए एम की, तो एम बी दोनों बराबर हो जाएगा, ऐड कर देंगे तो टोटल आ जाएगा। तो अगर हम यहाँ से मिलाएं तो ये कितना है, रेडियस है, ये कितना दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ है, और ये टोटल आपका सिक्स दिया हुआ है, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। ये थ्री और ये भी क्या होगा, थ्री हो जाएगा। तो यहाँ इसको हम निकालना चाहें, ए एम को निकालना चाहें तो ए एम बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर सिक्स का स्क्वायर, तो थर्टी सिक्स, और माइनस क्या हो जाएगा, तो थ्री का स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर क्या होगा, नाइन होगा। तो यहाँ पे हम लोग माइनस करेंगे तो रूट अंडर कितना हो जाएगा, तो पच्चीस हो जाएगा, सॉरी पच्चीस नहीं होगा, कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। तो इसको सत्ताईस कर दीजिए। अब नौ तिरका सत्ताईस होता है, तो नौ तिरका सत्ताईस यानी थ्री रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से ए एम की वैल्यू हमने निकाल लिया थ्री रूट थ्री, तो हमको बताना है कि ए बी की वैल्यू क्या होगी। ए बी बराबर क्या होगा, टू इंटू ए एम होगा। तो यहाँ पे वैल्यू टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्स रूट थ्री। तो अब कॉमन कॉर्ड की लंबाई क्या हो गई, सिक्स रूट थ्री हो गई। तो ये आपका आंसर हो गया सिक्स रूट थ्री। तो इस क्वेश्चन को आप देख लीजिए। इसके बाद आपके सामने आएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, एट नंबर क्वेश्चन, उस क्वेश्चन को करना है, उसे बताना है कि उसका आंसर क्या होगा।
ये आठ नंबर सवाल आपके सामने आ गया होगा, इस क्वेश्चन को कीजिए और बताइए क्या आंसर होगा एट नंबर सवाल का। एट नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है, इसे कीजिए और बताइए क्या आंसर होगा। चलिए आते हैं इसके बाद एट नंबर सवाल पे। ये आज का आपका लास्ट सवाल होगा, एट नंबर सवाल। इस क्वेश्चन को करते हैं। The length of the chord of a circle six centimetre. कोई सर्कल है जिसके कॉर्ड की लंबाई कितना दिया हुआ है, सपोज मान लो कि ए बी कॉर्ड है तो छः सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद perpendicular distance between centre and chords, तो सेंटर मान लो कि ओ हो गया, तो इसके बीच का क्या चाहिए, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। सपोज मान लो कि एम पॉइंट हो गया, तो हमको ओ एम की वैल्यू चाहिए। किसकी वैल्यू चाहिए, ओ एम की वैल्यू चाहिए। और क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, chord is four centimetre, length of the chord of a circle six centimetre and perpendicular distance between centre and the chord. अच्छा, परपेंडिकुलर डिस्टेंस दिया हुआ है, सेंटर, सेंटर और कॉर्ड के बीच परपेंडिकुलर डिस्टेंस दिया हुआ है, ये कितना दिया हुआ है, फोर सेंटीमीटर दिया हुआ है। ये ओ एम की वैल्यू कितना दी हुई है, फोर सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो हमको बताना है कि डायमीटर क्या होगा, सर्कल की डायमीटर क्या हो जाएगी। तो अगर हम रेडियस निकाल लें तो डायमीटर में पता है, डायमीटर बराबर क्या होता है, टू इंटू आर होता है। तो हमको बेसिकली यहाँ पे रेडियस निकालना है, तो अगर इसको मिला देते क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा। और यहाँ पे क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है ये। तो अगर आर की वैल्यू निकालनी हो तो आर बराबर क्या हो जाएगा, तो रूट अंडर थ्री का स्क्वायर, ये फोर का स्क्वायर अब प्लस इसका स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा, ये टोटल सिक्स है तो ये थ्री हो जाएगा, तो यहाँ पे थ्री का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, अब प्लस क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, तो रूट अंडर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो यहाँ से आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव। तो अगर हमको डी बताना है तो टू इंटू फाइव बराबर क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। तो टेन आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, टेन सेंटीमीटर आंसर हो गया। तो ये आपका क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा एट नंबर का। तो ये क्वेश्चन आपके सामने था। नाइन नंबर क्वेश्चन आपको मैं होमवर्क में देता हूँ, ये क्वेश्चन आप देखिए।
नाइन्थ नंबर क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिया जा रहा है, आज का लास्ट सवाल रहेगा। तो आज मैंने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट बता दिया सर्कल का, सब कुछ बेसिक आपको Geometry का बताया जा चुका है दो तीन क्लास में, बेसिक क्वेश्चंस प्रैक्टिस भी कराए जा चुके हैं। अब जो क्वेश्चंस आपको मिलेंगे नेक्स्ट क्लास से वो आपको एडवांस क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो आप रेडी हो जाइए क्वेश्चन को करने के लिए और फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।